हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? मैं उम्मीद करता हूं कि आप अच्छे होंगे और आपका पढ़ाई अच्छा चल रहा होगा। चलिए आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो Bihar Police Fireman का ये प्रीवियस ईयर पेपर है। ये पेपर है पंद्रह बारह दो हज़ार तेरह का पेपर है। हम इस पेपर का आपको मैथ प्लस में साइंस में जो भी न्यूमेरिकल पूछा था उसका एक वीडियो दे दिए बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करके, और जो बचा हुआ क्वेश्चन है वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन क्या कर रहा है, प्रतिनिधित्व नहीं तो कर नहीं का नारा किस घटना का परिणाम है? तो ये है ऑप्शन इसका ए हो जाएगा, बोस्टन टी पार्टी का। तो आपको ये भी याद रखना है कि ये घटना कब हुआ था, तो सोलह दिसंबर सोलह दिसंबर सत्रह सौ तिहत्तर को ये घटना हुआ था, ठीक है। इसी घटना को अमेरिका स्वतंत्रता संग्राम का तत्कालीन कारण माना जाता है। तो आपको ये भी याद रख लेना है कि अमेरिका आज़ाद कब हुआ, तो चार जुलाई, ठीक है, चार जुलाई सत्रह सौ छिहत्तर को अमेरिका आज़ाद हुआ। तो ये डेट भी एक बार एक एग्जाम में, बिहार के एग्जाम में पूछा गया, तो आपको ये दोनों याद रखना है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना ये रहा दो नंबर क्वेश्चन। देखिए क्या कह रहा है कि जालियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ हुआ था? तो देखिए जालियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था अमृतसर में। आपको इसके साथ और क्या याद रख सकते हैं, तो ये तेरह अप्रैल अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ था। ये अमृतसर में एक जगह है जलियांवाला बाग, वहाँ पे ये कांड हुआ था। इस समय में वायसराय कौन थे भारत के, तो वो थे लॉर्ड चेम्सफोर्ड थे, ठीक है। और ये यहाँ पे जनरल डायर ने आदेश दिए थे गोली चलाने के लिए। क्यों? क्योंकि ये हुआ क्यों था एक्चुअली, यहाँ एक्चुअली एक रोलेट एक्ट आया था, उसमें ऐसा कानून मतलब ब्रिटिश ने पारित किया था कि अगर किसी के ऊपर शक हो गया तो शक के आधार पर उसे पकड़ के बंदी बना लिया जाता था, मतलब जेल में रख दिया जाता था। तो इसी बात के लेकर के दो लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया था, वो थे आ, सतपाल, डॉक्टर सतपाल और डॉक्टर किचलू थे, ठीक है। उन दोनों लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया था। तो इन्हीं लोगों को छुड़ाने के लिए एक मीटिंग बुलाया गया था, जो मतलब जलियांवाला बाग हत्याकांड जो ज, मतलब जो जगह है जलियांवाला बाग, वहाँ पे, और वहाँ पे जनरल डायर ने आदेश दे दिया, जिसके वजह से काफ़ी वहाँ गोली चलाया गया और उसके वजह से ये घटना हुआ। तो इसमें काफ़ी लोग मारे गए थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारत एक क्या है, तो भारत एक धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र है। कैसा राष्ट्र है? धर्मनिरपेक्ष। मतलब क्या, भारत में जो भी धर्म है सबको समान मान्यता दिया जाता है, ठीक है। आपको एक चीज़ इसे याद रखना है कि बयालीसवां संविधान संशोधन जो उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था, उसमें तीन वर्ड को जोड़ा गया था। तो एक था धर्मनिरपेक्ष, दूसरा क्या, समाजवाद, समाजवाद, ठीक है, और एक तीसरा क्या था, तो अखंडता, अखंडता। देखिए आप क्वेश्चन के साथ एक्स्ट्रा फैक्ट पढ़ते चलिएगा तो आपको ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है, ताकि आपको आजू बाजू सब क्वेश्चन कवर होगा, क्योंकि आपको भी पता है एग्जाम में सेम क्वेश्चन नहीं आना, लेकिन आप अगर इसका डिस्कशन पढ़ लेते हैं तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, जो मैं सब क्वेश्चन में आपको बताते चलूँगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको कह रहा है कि भारत में दल विहीन जनतंत्र की परिकल्पना किसने प्रस्तावित की थी? तो ये दल विहीन की बात जो किए थे वो जयप्रकाश नारायण जी ने किए थे। इनका एक उपनाम से भी इनको जाना जाता है क्या? तो लोकनायक, ठीक है, लोक नायक के नाम से भी इनको जाना जाता है, लोकनायक के नाम से भी इनको जाना जाता है। तो दल विहीन जब ही दिखे आपको तो जयप्रकाश नारायण में आपको ट्रिक लगाने लगा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारत के किस प्रधानमंत्री ने श्रीलंका में भारतीय शांति सेना भेजी थी? तो देखिए ये राजीव गांधी जी ने भेजे थे। अभी क्यों कब भेजे थे? तो ये भेजे थे उन्नीस सौ सतासी में भेजे थे, ठीक है। वहाँ पे एक्चुअली था क्या कि श्रीलंका में एक आतंकवादी संगठन था लिट्टे, तो उन्हीं आतंकवादी संगठन से मतलब उन्हीं आतंकवादी संगठन पे विजय पाने के लिए ये यहाँ से शांति सेना भेजे थे राजीव गांधी जी ने, ठीक है। और कब भेजे थे? तो उन्नीस सौ सतासी में भेजे थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि इनमें से राष्ट्रीय राजनीतिक दल कौन है? तो देखिए रा, राष्ट्रीय राजनीतिक दल मतलब नेशनल पार्टी जो है ये आठ है भारत में, ठीक है। तो ये आपको आठों का नाम याद रखना है, तभी आप एक छांट पाइएगा। हालांकि इस क्वेश्चन का आंसर जो होगा ये सुई होगा, बहुजन समाज पार्टी। मैं आठों का नाम अभी आपको बोल देता हूँ, आप सुन लीजिए। देखिए पहला है इंडियन नेशनल कांग्रेस, ठीक है। दो हो गया ये कम्युनिस्ट पार्टी जिसको आप सीपीआई बोलते हैं, एक सीपीआई होता है एक सीपीआईएम होता है, ठीक है। चौथा है बीजेपी, उसके बाद पांचवा नेशनल कांग्रेस पार्टी, छठा है all India Trinamool Congress party, और सातवां है बहुजन समाज पार्टी पार्टी और आठवां है जो सबसे लास्ट में बना था वो नेशनल पीपुल्स पार्टी। तो आठवां नंबर के है जो एट्थ एट्थ नंबर के, इसको आप याद रखिए नेशनल पीपुल्स पार्टी, ऐसे शॉर्ट फॉर्म में भी कभी कभी लिखा रहता है। एक बार एग्जाम में इसका डायरेक्ट फुल फॉर्म पूछा गया कि नेशनल पार्टी जो एनपीपी है इसका फुल फॉर्म क्या है, तो वहाँ पर नेशनल पीपुल्स पार्टी होता है, ये सही होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है कि लोकतंत्र जनता का, जनता के लिए एवं जनता के द्वारा शासन है, किसने कहा था? तो ये कहे थे अब्राहम लिंकन। ये कौन है अब्राहम लिंकन? तो अमेरिका के पूर्व प्रेसिडेंट है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जहां डिस्कशन करने वाला होगा वहां मैं डिस्कस कर दूंगा, ठीक है। समाजवाद, समाजवाद का अर्थ क्या है? तो देखिए समाजवाद का अर्थ है कि जो संघ और राज्य के बीच सत्ता का विकेंद्रीकरण, जैसे कि मान लिया जाए जो केंद्र के पास कुछ अधिकार होता है, विशेष अधिकार, कुछ विशेष अधिकार राज्य के पास, कुछ सेंट्रल के पास होता है, कुछ स्टेट के पास भी होता है। तो ये यहाँ पे क्या है कि मतलब जो चीज़ें हैं, पावर है वो बटा हुआ है। जैसे कि जो स्टेट का पुलिस होता है वो राज्य सरकार के अकॉर्डिंग काम करता है, सेंट्रल के अकॉर्डिंग काम नहीं करता है। तो यहाँ पे पावर को क्या कहा गया कि बांटा गया, इसी को क्या बोलते हैं, विकेंद्रीकरण बोलते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको कह रहा है यहाँ पे कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 का उद्देश्य नहीं है, क्या नहीं है, ठीक है। तो क्या नहीं है आपको इस बात पे सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है। तो देखिए ये तो इसका मतलब है उद्देश्य, ठीक है, कि राष्ट्र के विकास के लिए उच्च स्तर की शिक्षा का एकमात्र मार्ग है, ठीक है। राष्ट्र तभी विकास करेगा जब सब लोग उसमें पढ़े लिखेंगे, बढ़ेंगे आगे तब होगा, ठीक है। दूसरा नंबर बी देखिए कि शिक्षा समाजवाद, धर्मनिरपेक्ष और लोकतंत्र को मजबूती प्रदान करता है। बिल्कुल शिक्षित आदमी रहता है तो वहाँ पे क्या लोकतंत्र मजबूत होता है, क्योंकि उनको पता होता है कि किसको वोट देना है किसको नहीं देना है, अच्छे लीडर को चुन पाते हैं। सी नंबर में देखिए क्या कह रहा है कि शिक्षा सिर्फ उनके लिए है जो इसमें रुचि रखते हैं, नहीं, यही गलत बात है। शिक्षा सभी लोग को लिए है, शिक्षा सभी लोग को अनिवार्य है। जब तक लोग शिक्षित नहीं होंगे तब तक देश विकास कैसे होगा, राष्ट्र विकास कैसे होगा। तो इसका ऑप्शन यही हो जाएगा, ये गलत है। बाकी ये ऑप्शन डी देख लीजिए कि पिछड़ों वर्गों के लिए शिक्षा की सही व्यवस्था होनी चाहिए। बिल्कुल पिछले पिछड़े वर्ग के लिए शिक्षा का सही व्यवस्था होगा तभी तो राष्ट्र आगे बढ़ेगा, क्योंकि पिछड़े पिछड़े वर्ग के जो लोग होते हैं उनको ज़्यादा व्यवस्था नहीं होता, उनको सरकार की तरफ से अच्छा व्यवस्था किया जाता है तब वो जा करके अच्छे से पढ़ते लिखते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है। नेक्स्ट कह रहा है कि लोकतंत्र को सफल बनाने के लिए क्या करना चाहिए। तो लोकतंत्र को सफल बनाने के लिए बेरोजगारों को रोजगार देना चाहिए, ये बिल्कुल होना चाहिए। सिर्फ शिक्षित लोगों को मत का अधिकार नहीं, यही गलत है, ये गलत है, ये नहीं होना चाहिए। क्या होना चाहिए आपसे ये पूछ रहा है, तो एक तो होना चाहिए, ये नहीं होना चाहिए, क्योंकि लोकतंत्र में यही तो है कि सभी आदमी के वोटों का वैल्यू क्या है, बराबर है। जो मूर्ख है, जो पढ़े लिखे नहीं पढ़े लिखे, सबका वैल्यू बराबर है। यहाँ पे तीन नंबर में देखिए कि सुदृढ़ पंचायत राज होना चाहिए, बिल्कुल पंचायत राज होना चाहिए, क्योंकि पंचायती लेवल पे विकास होगा, गाँव लेवल पे, तभी शहर, तभी वो लोग सभी लोग विकसित करेंगे, ठीक है। चौथा नंबर देखिए क्या कर रहा है कि नागरिकों को ईमानदार और मजबूत होना चाहिए, सशक्तिकरण से चीज़ों को पालन करना चाहिए। तो आपके आपको यहाँ पे कौन कौन सही हो जाएगा, तो एक एक भी सही हो जाएगा, दो भी सही हो जाएगा और चार भी सही हो जाएगा। तो ये ऑप्शन नंबर कौन में है, एक दो और चार, आप देख लीजिए एक दो और चार, तो ऑप्शन ये हो जाएगा सही, ठीक है। यानी कि नहीं, दो नहीं, सॉरी दो नहीं, दो तो गलत है, दो तो गलत है, ये सही है, ये सही है, एक सही है, तीन सही है और चार सही है, दो गलत है, ठीक है। तो हमसे सही पूछा गया था तो ऑप्शन कौन हो जाएगा, बी हो जाएगा ऑप्शन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि नस्ल का अर्थ क्या है, नस्लवाद का अर्थ क्या है। तो देखिए रंग के भेदभाव जो करते हैं वही है नस्लवाद का अर्थ। जैसे कि आप अमेरिका में बार बार सुनते हुएगा कि गोरे और काला के बीच में भेद होता है, तो मतलब वहाँ के जो गोरे लोग हैं वो काले लोग से क्या करते हैं, रंग भाव यानी कि जो भेदभाव करते हैं, ठीक है। बारह नंबर क्वेश्चन देखिए, थोड़ा ऊपर मैं कर देता हूँ। देखिए देखिए बारह नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है कि भीमराव अंबेडकर निम्नलिखित में से किसके साथ संबंधित नहीं थे। तो देखिए इसमें से ऑप्शन सी के साथ भीमराव अंबेडकर संबंधित नहीं थे, राज्य पुनर्गठन आयोग के साथ। राज्य पुनर्गठन आयोग के मतलब जो अध्यक्ष कौन थे, तो ये फजल अली थे, फजल अली अली थे। ये कब हुआ था राज्य पुनर्गठन आयोग? तो ये उन्नीस सौ तिरपन में हुआ था। और इसके भाषा के आधार पर आपको ये भी पूछा जाता है कि प्रथम राज्य कौन बना था भाषा के आधार पर, तो आंध्र प्रदेश। मैं शॉर्ट में लिख दिया हूँ, आप लिख लीजिएगा। आंध्र प्रदेश भाषा के आधार पर प्रथम राज्य बना था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि महिलाओं के मताधिकार से संबंधित सफरागेट्स मूवमेंट किस देश में चलाया गया था? तो देखिए सफरागेट्स मूवमेंट ब्रिटेन में चलाया गया था, ग्रेट ब्रिटेन में। आपको ये भी याद रखना है कि सफरागेट मूवमेंट जो है किससे संबंधित है? तो महिलाओं के मताधिकार से, मताधिकार से संबंधित है सफरागेट्स मूवमेंट, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए यहाँ क्या कह रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल कितना होता है? तो राज्यसभा के सदस्य के कार्यकाल होता है छः वर्ष होता है, ये आपको याद रखना है। दूसरी बात क्या है कि राज्यसभा एक परमानेंट हाउस होता है, ये कभी भी भंग नहीं होता है, ठीक है, लेकिन उसमें मेंबर का कार्यकाल छः साल का होता है। जो उसमें मेंबर होता है राज्यसभा में, उसका मिनिमम उम्र कितना होना चाहिए? मिनिमम उम्र जो मैं पूछूँ तो इसका तीस वर्ष होना चाहिए, ठीक है, राज्यसभा के मेंबर का। लोकसभा का पच्चीस वर्ष होता है, मैं यहाँ पे ईयर लिख दिया हूँ, ठीक है। राज्यसभा में क्या होता है कि एक थर्ड, वन थर्ड मेंबर जो होता है प्रति दो वर्ष में, दो वर्ष में क्या होता है, रिटायर होता है, और इसके जगह पे कौन सा मेंबर आता है, तो न्यू मेंबर को अपॉइंट किया जाता है इसके, इनके जगह पे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये रहा। देखिए पंचायत समिति के सदस्य अक्सर वर्ष के लिए चुने जाते हैं, तो वो हमेशा पाँच वर्षों के लिए चुने जाते हैं, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। लेकिन अगर कभी भी बीच में पंचायत भंग हो जाता है तो छः महीने के अंदर क्या कराया जाता है, तो इलेक्शन करा लिया जाता है छः महीने के अंदर। अब पंचायत समिति के लिए या वार्ड सदस्य या मुखिया हो, इसके लिए कितना मिनिमम उम्र होता है, तो इक्कीस वर्ष का अगर कोई हो गया है तो वो इन सब का चुनाव लड़ सकता है। लेकिन मत देने का जो अधिकार है वो अठारह वर्ष के ही है। पहले मत देने का अधिकार था इक्कीस वर्ष, लेकिन ये अठारह वर्ष किया गया बाद में इकसठवां संविधान संशोधन हुआ तो उसमें इन चीज़ों को बदला गया था, ठीक है, अठारह वर्ष किया गया था मत का अधिकार। लेकिन अभी भी जो वार्ड पंचायत समिति और मुखिया जो इलेक्शन लड़ने के लिए खड़ा होते हैं उनका मिनिमम उम्र अठा इक्कीस वर्ष होना चाहिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि फ्रांस में आतंक का राज्य किसके शासनकाल को कहा जाता है? तो आतंक के राज कहा जाता है लुइस चौदहवां के शासनकाल को। देखिए फ्रांसीसी क्रांति कब हुआ था ये भी एग्जाम में पूछा जाता है, तो ये सत्रह सौ नवासी में फ्रांसीसी क्रांति हुआ था, ये आपको याद रखना है, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि गांधी इरविन समझौता पर हस्ताक्षर होने वाला वर्ष, तो देखिए पाँच मार्च, आपको डेट भी याद रखना है, पाँच मार्च उन्नीस सौ इकतीस को गांधी इरविन समझौता हुआ था। और यह समझौता किस लिए हुआ था?
क्योंकि इरविन जी के साथ गांधी जी का जो समझौता हुआ था कि गांधी जी को बोला गया था कि आप द्वितीय गोलमेल में सम्मेलन में भाग लीजिए और जो आप सविनय अवज्ञा आंदोलन चला रहे हैं इसको स्थगित कीजिए कि वहाँ आपके समस्या का समाधान मिलेगा। लेकिन जब गांधी जी वहाँ पे पार्टिसिपेट किए तो उनको उनके समस्या को समाधान नहीं मिला, उनके बातों को अच्छे से नहीं सुना गया, इसीलिए दोबारा से आकर के गांधी जी ने मतलब क्या किए कि मतलब फिर से सविनय अवज्ञा आंदोलन आरंभ कर दिए। ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि कांग्रेस का मतलब किस गोलमेल सम्मेलन में कांग्रेस ने भाग लिया था, तो द्वितीय गोलमेल सम्मेलन ने कांग्रेस के तरफ से गांधी जी ने भाग लिए थे 1931 में, ठीक है। तो ये सब क्वेश्चन आपको याद रखना जो मैं बोला हूँ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सा देश द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान धुरी राष्ट्र का सदस्य नहीं था? तो देखिए इसका आंसर हो जाएगा चीन, धुरी राष्ट्र का सदस्य नहीं था। किसमें? द्वितीय विश्व युद्ध, सेकेंड वर्ल्ड वार में, ठीक है। आपको यहाँ से सिर्फ ये याद नहीं रखना है, ये पूछा गया था। आपको मैं बताता हूँ, यहाँ से आपको चार क्वेश्चन याद रखना पड़ेगा। पहला तो फर्स्ट वर्ल्ड वार, ठीक है, और दूसरा द्वितीय। फर्स्ट में कि धुरी राष्ट्र कौन था और मित्र राष्ट्र कौन था, दूसरे में कि धुरी राष्ट्र कौन था और मित्र राष्ट्र कौन था, ठीक है। तो मैं आपको एक बार दोनों को बोल देता हूँ और इसका मैं फोटो खींच करके टेलीग्राम पे सेंड कर दूंगा, आप वहाँ से पढ़ लीजिएगा, क्योंकि आपको जब तक ये चारों क्लियर नहीं रहेगा तब तक आप ऑप्शन नहीं छांट सकते। आपको पता है कितना ज़्यादा कट ऑफ जाता है। तो चलिए मैं आपको पहले इस चारों का नाम पढ़ के सुना देता हूँ, इसका फोटो मैं टेलीग्राम पे दे दूंगा। तो देखिए मैं पहले बात कर रहा हूँ किसका, तो ये सेकेंड वर्ल्ड वार का बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो धुरी राष्ट्र की मैं बात कर रहा हूँ, इसमें धुरी राष्ट्र कौन था? तो जापान, जर्मनी, इटली, हंगरी और रोमानिया, ये सब धुरी राष्ट्र थे। लेकिन मित्र राष्ट्र कौन था जो सेकेंड वर्ल्ड वार में? तो मित्र राष्ट्र था यूएसए, ब्रिटेन, रूस, ऑस्ट्रेलिया, ब्राजील, चीन, डेनमार्क, ग्रीस, पोलैंड और कनाडा था। और द्वितीय जो सेकेंड वर्ल्ड वार हुआ था ये किस लिए हुआ था? तो ये हुआ था, क्या हुआ था कि जर्मनी ने क्या किया था कि पोलैंड के ऊपर आक्रमण कर दिया था। जर्मनी ने पोलैंड के ऊपर आक्रमण कर दिया था, इसीलिए सेकेंड वर्ल्ड वार हुआ था। अब मैं अगर फर्स्ट की बात करूं तो फर्स्ट के भी थोड़ा बोल देता हूं, आप सुन लीजिए और वहां से जाकर के आप वो मतलब फोटो ले लीजिएगा टेलीग्राम से। देखिए फर्स्ट वर्ल्ड वार में धुरी राष्ट्र कौन था? तो धुरी राष्ट्र था जर्मनी, ऑस्ट्रेलिया और हंगरी। लेकिन मित्र राष्ट्र इसमें कौन था? तो मित्र राष्ट्र था France, America, Russia, Japan, England और इटली था, ठीक है। देखिए जब सेकेंड वर्ल्ड वार हुआ इसमें इटली क्या था कि धुरी राष्ट्र था, लेकिन जब फर्स्ट वर्ल्ड वार हुआ था तो इसमें ये मित्र राष्ट्र था इटली। तो ये सभी बात आपको ध्यान रखना है। दूसरी बात एक और कि जो सेकेंड वर्ल्ड वार हुआ था ये हुआ था उनचालीस से उन्नीस सौ उनचालीस से लेकर के पैंतालीस के बीच में हुआ था। लेकिन फर्स्ट वर्ल्ड वार की अगर मैं बात करूँ तो 1914 से, फर्स्ट जो था 1914 से 18 के बीच में हुआ था। तो मैं जितना भी बोला हूँ ये सभी के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप एक भी नहीं छोड़ सकते। अगर छोड़ रहे हैं तो अपने सिलेक्शन से दूर जा रहे हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, इनमें से कौन राष्ट्र संघ का अंग नहीं है? देखिए राष्ट्र संघ का कितना अंग होता है, तो राष्ट्र संघ का छः अंग होता है पहली बात। तो इसमें कौन है, तो विश्व स्वास्थ्य संगठन नहीं। ये छः अंग कौन कौन होते हैं, तो मैं आपको एक बार पढ़ के सुना देता हूँ, आप सुन लीजिए। देखिए छः अंग होता है महासभा, सुरक्षा परिषद, आर्थिक एवं सामाजिक परिषद, चौथा होता है न्यास परिषद, और पांचवा होता है अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय, और छठा होता है सचिवालय। ठीक है, इसका मतलब स्थापना कब हुआ था, तो 24 अक्टूबर 1945 को। कब हुआ था, 24 अक्टूबर 1945 को। देखिए ये सब कुछ हम लिख नहीं सकते, यहाँ लिखेंगे तो बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा, इसीलिए जो इंपॉर्टेंट नोट है वो मैं टेलीग्राम पे दे दूंगा, बाकी आप यहाँ पे क्वेश्चन का रिवीजन करिए। देखिए ये क्वेश्चन क्या कर रहा है कि संयुक्त राष्ट्र का चार्टर कहाँ तैयार हुआ था, तो संयुक्त राष्ट्र का जो चार्टर तैयार हुआ था ये सैन फ्रांसिस्को में हुआ था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब आए थे, तो ये आए थे 1915 में। कब आए थे, तो 9 जनवरी को, 9 जनवरी 1915 को आए थे। इसी डेट को प्रवासी भारतीय दिवस के रूप में भी मनाते मनाते हैं। ठीक है, और ये गए कब थे दक्षिण अफ्रीका, मतलब साउथ अफ्रीका कब गए थे, तो उन्नीस सौ तिरानवे में ये साउथ अफ्रीका गए थे। ये 21 साल के बाद साउथ अफ्रीका से वापस लौटे थे, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इन चीज़ों को भी आपको ध्यान रखना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि इनमें से कौन सी घटना द्वितीय विश्व युद्ध का परिणाम नहीं है। तो देखिए इसमें से सी जो है ये द्वितीय विश्व युद्ध का परिणाम नहीं है, ये प्रथम विश्व युद्ध के बाद ये गठन हुआ था। और ये गठन कब हुआ था, तो 10 जनवरी 1920 को ये गठन हुआ था, 10 जनवरी 1920 को, को इसका गठन हुआ था राष्ट्र संघ का। किसके द्वारा किया गया था ये भी पूछा जाता है, तो वुडरो विल्सन के द्वारा किया गया था, वुडरो विल्सन विल्सन के द्वारा इसका गठन किया गया था। इसका गठन इसलिए किया गया था, प्रथम विश्व युद्ध के बाद किया गया था, और इसमें ऐसा सोचा गया था कि अब द्वितीय विश्व युद्ध कोई ना हो, इसलिए इसका गठन किया गया था। तो इसमें आपको पहली बात की याद रखना है कि कब हुआ था गठन, तो 1920 में, ये भी क्वेश्चन पूछा था। दूसरा किसके द्वारा किया गया था, तो वुडरो विल्सन के द्वारा किया गया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मैं इस सबका पीडीएफ आपको दे दूंगा, टेंशन लेने की जरूरत नहीं। मानव और नागरिकों के अधिकार के घोषणा पत्र के बारे में क्या गलत है, ठीक है, तो उनके बारे में क्या गलत है ये आपको बताना है। ठीक है, मैं अभी इसका डिस्कशन करता हूँ। देखिए एक्चुअली इसमें हमसे पूछा क्या है, गलत, गलत पूछा है सिर्फ, तो इसमें से हमें गलत को चुनना है। देखिए इसमें गलत पूछा है तो इसमें से गलत हो जाएगा ऑप्शन बी। इसमें स्वतंत्रता, समानता तथा बंधुत्व को अपनाया गया है, नहीं ऐसा कुछ नहीं इसमें कहा गया है। ठीक है, तो ये ऑप्शन हो जाएगा। जहाँ डिस्कस करने वाला होगा अच्छा क्वेश्चन मैं वहाँ डिस्कस करूँगा, जहाँ नहीं है डिस्कस करने वाला वहाँ मैं क्या करूँ। ठीक है, देखिए इसमें सही सुमेलित करना है, तो इसमें से ऑप्शन सी जो है ये सही है कि R S S, R S S की स्थापना जो हुआ था 1925 में, और किसके द्वारा किया गया था, तो डॉक्टर, डॉक्टर हेडगवार, हेडगवार के द्वारा किया गया था, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे गांधी युग, गांधी युग कब से कब माना जाता है? तो ये माना जाता है 1919 से लेकर के और 1948 तक गांधी युग माना जाता है, ठीक है। मोपला विद्रोह कब हुआ था? तो ये हुआ था 1921 में हुआ था और कहाँ हुआ था? केरल में हुआ था ये, ठीक है। जो आप बोलते हैं ना पश्चिमी घाट, जैसे कि ऐसे अगर दक, मतलब दक्षिण भारत है तो इधर यहाँ पे हुआ था मोपला विद्रोह, जहाँ पे मेरा माउस चल रहा है, ठीक है। ये देखिए डी नंबर को भी देख लीजिए explanation, all India trade union, ठीक है, इसका स्थापना हुआ था 1920 में और किसके द्वारा किया गया था? तो एन एम जोशी के द्वारा, एन एम जोशी, मैं यहाँ लिख देता हूँ, ठीक है, एन एम जोशी के द्वारा किया गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि औरंगजेब की मृत्यु के पश्चात किस नेता के नेतृत्व में जाट काफ़ी शक्तिशाली हो गए? तो ये चूड़ामन, चूड़ामन के नेतृत्व में जाट जो हैं वो काफ़ी शक्तिशाली हो गए। जब तक औरंगजेब जिंदा थे तब तक जाटों का कोई शक फक नहीं चलता था, लेकिन जब वो मर गए तो उसके बाद क्या हुआ, चूड़ामन एक आ, मतलब नेता बने जिसके मतलब अध्यक्षता में मतलब जाट जो थे वो क्या हो गए, काफ़ी शक्तिशाली हो गए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, पेशावर एवं काबुल किसके मध्य से एक आ, किसके माध्यम से एक दूसरे से जुड़ता है? तो पेशावर और काबुल जुड़ता है किसके, खैबर दर्रा के माध्यम से जुड़ता है, ठीक है, याद रखिएगा आप इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि फर वनस्पति निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो फर वनस्पति जो संबंधित है वह है अल्पाइन वन से। जो अल्पाइन वन होता है वो कहाँ पे उगता है? जैसे कि बहुत ऊंचाई पे, पहाड़ी इलाका हो जाएगा जहाँ बहुत ऊंचाई हो जाएगा वहाँ पे ये अल्पाइन वन उगता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नाथुला दर्रा कहाँ है? तो सिक्किम में। सिक्किम में दो दर्रा है, आपको याद रखना है, कौन कौन? नाथुला एक और जेलेपला, जेलेपला, ये दोनों सिक्किम में है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है कि वनस्पति जो विषुवत रेखीय वनों से, विषुवत रेखीय वनों से संबंधित नहीं है, यहाँ पे नहीं को आपको ध्यान रखना है, विषुवत रेखीय वनों से संबंधित नहीं है तो यह है अकेसिया, अकेसिया जो है इससे संबंधित नहीं है। नेक्स्ट देख लीजिए तीस नंबर क्वेश्चन, ये कह रहा है नदी जो बिहार का शोक कहलाता है, तो बिहार के शोक कौन नदी कहलाता है? तो ये कोसी नदी बिहार के शोक है। ये महानदी जो है ये किसका शोक है? तो ये ओडिशा, ओडिशा के शोक है महानदी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका कि चंद्रमा की घूर्णन अवधि है, तो चंद्रमा का घूर्णन अवधि इसका ऑप्शन बी हो जाएगा, लेकिन इसका एग्जैक्ट कितना हो तो होता है तो सत्ताईस पॉइंट एट डे होता है, लेकिन ये ऑप्शन में नहीं है तो अट्ठाईस इसमें सही हो जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट कह रहा है कि तमिलनाडु में शीतकालीन वर्षा कारण है किसका है? तो उत्तर पूर्व मानसून का है। मैं थोड़ा समझा देता हूँ यहाँ पे देखिए, जैसे कि मान लीजिए ये भारत है, ठीक है, ये उत्तर हो गया और ये क्या हो गया पूरब, ये हो गया पूरब अपना, ठीक है, यहाँ पे तो यहाँ से जो वर्षा उठता है, यहाँ से उत्तर पूर्व से ये होता है, यहाँ पे जाकर के बरसता है, क्योंकि तमिलनाडु यहाँ पड़ता है तो यहाँ पे जाकर के यहाँ से वर्षा उठता है और यहाँ पे जाकर बरसता है, तो यही है उत्तर पूर्व वर्षा के तमिलनाडु में शीतकालीन वर्षा होता है, इसी वजह से, उत्तर पूर्व की वजह से।
देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो प्रायद्वीपीय भारत की जो सबसे बड़ी नदी है ये गोदावरी है। आपको यहाँ तीन क्वेश्चन ध्यान रखना है, क्या कि वृद्ध गंगा भी गोदावरी को बोला जाता है, दक्षिण की गंगा भी गोदावरी को बोला जाता है, लेकिन जब दक्षिण भारत की गंगा होगा तब होगा कावेरी। इसमें आप अंतर समझिए क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा जाता है। दक्षिण की गंगा पूछे तो गोदावरी और दक्षिण भारत की गंगा पूछे तब होगा कावेरी, ठीक है, जब दक्षिण भारत लगाए तब, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्या कह रहा है चौंतीस नंबर कि वर्ष जिसमें प्रथम पृथ्वी सम्मेलन हुआ था। तो देखिए प्रथम पृथ्वी सम्मेलन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ बिरानवे में हुआ था। ये कहाँ हुआ था? तो रियो डी जेनेरियो में हुआ था। ये रियो डी जेनेरियो जो जगह कहाँ है? तो ये ब्राजील में है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कह रहा है कि भारत में रेल मंडलों की वर्तमान संख्या, तो रेल मंडल नहीं, या जोन कर लीजिए आप, ठीक है, जोन कर लीजिए। अब यहाँ पे है क्या अभी कितना जोन है? तो अभी है आपका अठारह जोन है। ये पहले कितना था? सत्रह, एक अभी बना है, वो कौन सा जोन बना है? तो दक्षिण, दक्षिण तटीय, तटीय रेल अभी बना है। ये भी आपसे पूछा जा सकता है कि अठारहवां जोन कौन बना है, तो ये आपको याद रखना है। और दूसरी बात क्या है कि इसका हेड क्वार्टर कहाँ है, इसका हेड क्वार्टर आपसे पूछा जाएगा, तो ये है विशाखापट्टनम में। मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख दिया हूँ, आप फुल फॉर्म लिख लीजिए। विशाखापट्टनम में इसका हेड क्वार्टर है। अभी वर्तमान में कितना मंडल जोन है? तो अठारह, सत्रह पहले था, अभी अठारह है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि राउरकेला लौह एवं इस्पात संयंत्र जिस राज्य में अवस्थित है, तो ये कहाँ पे? तो ओडिशा राज्य में है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है कि भारतीय राज्य जिसमें, जिससे होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती है, तो कहाँ कहाँ से गुजरता है, तो आपको ऐसे याद रखना है। देखिए जैसे कि आप अगर आप अपने हाथ के लेफ्ट साइड से लीजिए, जो मैप है उसमें बाएं साइड से लिखिए, तो सबसे पहले क्या आएगा आपको, तो आप सबसे पहले राजस्थान देखिएगा, उसके बाद आपको गुजरात आ जाएगा, उसके बाद मध्य प्रदेश आ जाएगा, मध्य प्रदेश के बाद आपको छत्तीसगढ़ मिल जाएगा, उसके बाद झारखंड मिल जाएगा। आप मैप में बस जाते रहिए, कोई ट्रिक का जरूरत नहीं भाई। जब आप पढ़ते हैं तो कम से कम भारत का मैप तो आपके दिमाग में होना ही चाहिए। तो आपको सबसे पहले क्या देखिए, राजस्थान, गुजरात हो गया, उसके बाद मध्य प्रदेश बीच में, फिर छत्तीसगढ़, फिर आपको क्या आ गया, झारखंड आ गया, उसके बाद क्या आ जाएगा, वेस्ट बंगाल आ जाएगा, उसके बाद क्या आ जाएगा, वेस्ट बंगाल के बाद आपको त्रिपुरा आ जाएगा, और त्रिपुरा के बाद सबसे लास्ट में मिजोरम। आपको इसमें खास बात ध्यान रखना है मिजोरम को, क्योंकि कि कभी-कभी ऑप्शन में क्या दे देता है, मणिपुर भी दे देता है, ठीक है, मणिपुर। तो आपको इससे कन्व-, मतलब कंफ्यूज नहीं होना है। सबसे लास्ट में क्या है, मिजोरम है। मणिपुर क्या है कि कर्क रेखा से जस्ट ऊपर है, उत्तर में है, ठीक है। इस बातों को आपको ध्यान रखना है। तो इसमें ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, तो ऑप्शन इसका हो जाएगा ए हो जाएगा, बिहार, बिहार से नहीं गुजरता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है कि कारक जो जलवायु को प्रभावित नहीं करता है, तो जलवायु को प्रभावित नहीं करता है कौन? तो देखिए इसमें पृथ्वी का जो परिभ्रमण होता है ये प्रभावित नहीं करता है। बहुत लोग इसमें कंफ्यूज होंगे सी में और डी में कि पृथ्वी का परिक्रमण क्या होता है और परिभ्रमण क्या होता है। तो मैं बता देता हूँ थोड़ा, देखिए जैसे कि जो चीज़ अपने धुरी पे सिर्फ घूम रहा है उसको क्या बोलते हैं, हम उसको बोलते हैं परिभ्रमण। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे कोई चीज़ है, ये अपने ही धुरी पे ऐसे ऐसे घूम रहा है, तो ये क्या है, परिभ्रमण है। और जब यही मान लीजिए कि आप किसी चीज़ के सेंटर मान लीजिए, अब क्या है कोई चीज़ इस सेंटर के पूरे चारों साइड ऐसे ऐसे घूम रहा है, ठीक है, ऐसे घूम रहा है, तो ये क्या हो गया, ये हो गया परिक्रमण हो गया। तो पृथ्वी के परिभ्रमण के वजह से, इसके वजह से जो ऑप्शन डी में दिया, इसके वजह से क्या होता है, तो दिन रात होता है, दिन और रात होता है। लेकिन इस परिक्रमण के वजह से क्या होता है, तो मौसम में चेंज आता है, जो इसमें दिया हुआ है जलवायु परिवर्तन, ठीक है। तो इसमें तो पूछा है नहीं, तो नहीं के लिए कौन हो जाएगा, ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है। आप बात समझ गए होइएगा, चलिए ठीक है। इसके वजह से मौसम परिवर्तन होता है, सी की वजह से, इसकी वजह से दिन रात होता है। तो यहाँ पूछा था क्या कि जलवायु को प्रभावित नहीं करता, तो ये जलवायु को प्रभावित नहीं करता, दिन रात होता है सिर्फ इससे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। देखिए जब तक आप अच्छे से नहीं देखिएगा सॉल्यूशन को तब तक आपको कोई फायदा नहीं कि खाली ए बी सी डी में हम टिक लगा दें तो इससे कोई फायदा नहीं, आपका टाइम खराब होगा, इतना समझ लीजिए खाली। क्योंकि जब तक आप सॉल्यूशन नहीं देखिएगा कैसे पता चलेगा। यहाँ पे आप 2011 कर लीजिएगा, ये जनगणना 2011 है, 2011 है, ठीक है। 2011 के अनुसार व्यावसायिक वर्ग में भारत की कार्यशील जनसंख्या की संलग्न द्वितीय सर्वाधिक है। तो देखिए द्वितीय सर्वाधिक जो है सबसे ज़्यादा, मतलब यहाँ पे कार्यशील जनसंख्या पूछा है तो द्वितीय सर्वाधिक है तृतीय क्षेत्र में। लेकिन अगर आपसे ये कितना है, लगभग लगभग अड़तीस प्रतिशत लोग यहाँ हैं। और सबसे ज़्यादा किसमें है, तो प्रथम क्षेत्र में। अगर प्रथम पूछा रहता तो इसमें है प्राथमिक क्षेत्र में, इसमें लगभग लगभग चौवन परसेंट है, ठीक है, और द्वितीय इसमें। लेकिन अब आपको ये पूछ ले कि तृतीय नंबर, तीसरे नंबर पर कौन है, तो द्वितीय क्षेत्र में। द्वितीय क्षेत्र में क्या क्या आ जाता है, तो जो इंडस्ट्री से रिलेटेड होता है वो चीज़ें आ जाता है। प्रथम क्षेत्र में जैसे कि जितना भी फार्मिंग मस यानी कि पशुपालन हो गया, मछली पालन हो गया, ये सब आता है। तृतीय में क्या आता है, तो तृतीय में सर्विस आता है, जैसे कि डॉक्टर हो गए, टीचर हो गए, इस टाइप के लोग होते हैं। द्वितीय क्षेत्र में क्या होता है कि जो भी इंडस्ट्री इंडस्ट्री लगता है, प्रोडक्शन जो होता है वो आता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बहुत लोग को ऐसा लगता है कि पाँच मिनट का वीडियो देख लो सिलेक्शन हो जाएगा। भैया नहीं होगा, मैं बता रहा हूँ, क्योंकि जब तक आप डिस्कस नहीं देखिएगा कोई फायदा नहीं। देखिए अब इसमें हम क्या किए हैं कि आपको 40 से लेकर के और जो भी जो हिंदी और इंग्लिश का पूछा गया है 20 क्वेश्चन, इसको मैं आपको पीडीएफ में दे दूंगा। इसका सॉल्यूशन मैं बाद में कराऊंगा, क्योंकि ये अभी भाषा से सिर्फ रिलेटेड है, तो इसको मैं सॉल्यूशन बाद में दूंगा। तो ये जितना भी है मतलब दस पंद्रह क्वेश्चन है, इसको मैं स्किप करूँगा, इसका मैं पीडीएफ दे दूंगा, आप खुद इसका देख लीजिएगा, मैं आंसर भी दे दूंगा, क्योंकि मैं भी यहाँ इसमें टिक ही लगाऊंगा तो आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा, ठीक है। तो देखिए चालीस से लेकर कर छियालीस तक इसका छः गो क्वेश्चन था, मैं इसको जस्ट स्किप कर रहा हूँ, इसके बाद फिर से सबका डिस्कशन करूँगा मैं, ठीक है।
देखिए अब सैंतालीस नंबर क्वेश्चन आपका आ गया, ये डिस्कशन चलेगा। निम्नलिखित में से कौन शरीर में विटामिन डी बनाता है? तो विटामिन डी कहाँ से बनता है? तो त्वचा से विटामिन डी बनता है। देखिए सूर्य के से जो प्रकाश आता है तो हमारे त्वचा के द्वारा क्या किया जाता है, ऑब्जर्व कर लिया जाता है उन चीज़ों को, और उसके बाद क्या होता है, वो ऑब्जर्व करके और विटामिन डी को वहाँ से शरीर को प्राप्त होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्योंकि आपको ये तो पता है कि विटामिन डी हमारे शरीर में सबसे ज़्यादा कहाँ से मिलता है, तो सूर्य प्रकाश से मिलता है। देखिए अड़तालीस नंबर क्वेश्चन, ये करंट अफेयर का क्वेश्चन था, ये हमारे लिए अब इंपॉर्टेंट नहीं है जो 2014 में हुआ था, लेकिन 2022 में होगा फीफा, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो 2022 में फीफा कहाँ होगा, तो जिसके सामने मैं लिख रहा हूँ वहीं पे होगा, कतर में होगा, यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए में कतर में होगा 2022 में फीफा, ठीक है। अब यहाँ पे चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि कंगारू कहाँ का मुख्य पशु है, तो ये ऑस्ट्रेलिया का है, ये तो आपको पता ही होगा। तो मतलब आपको अधिक से अधिक मैक्सिमम देश का आपको पशु देख करके जाना है कि कहाँ का इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जो लूसेंट में दिया है उतना देख लीजिए, इनफ है आपके लिए। देखिए संयुक्त राष्ट्र दिवस कब मनाया जाता है, तो ये चौबीस अक्टूबर को मनाया जाता है। इसका स्थापना हुआ था चौबीस अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को हुआ था, ठीक है। तो ये मैं आपको डेट पीछे भी बता दिया हूँ। चलिए आगे देखते हैं। आगे ये क्वेश्चन क्या कर रहा है कि यूनेस्को का मुख्यालय स्थित है कहाँ, तो ये पेरिस में, फ्रांस की राजधानी पेरिस में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए संतोष ट्रॉफी किससे संबंधित है, तो ये फुटबॉल से संबंधित है संतोष ट्रॉफी। ये सब एक लाइनर क्वेश्चन है, ठीक है, इसमें कोई डिस्कशन की जरूरत नहीं है। अब उसके बाद देखिए जय जवान जय किसान के नारा किसने दिए थे, तो ये लाल बहादुर शास्त्री ने दिए थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब देखिए छप्पन से लेकर के और साठ तक छः क्वेश्चन आपका फिर से इंग्लिश है, तो इसका आप मैं पीडीएफ दे दूंगा, इसे आप देख लीजिएगा, क्योंकि मैं भी इसमें टिक ही लगाऊंगा तो कोई फ़ायदा होगा नहीं, इससे अच्छा आप इसको समझ के पढ़िएगा। बाकी प्रश्न को देखिए आप। बाकी प्रश्न है कि भारत में खरीफ फसल का मौसम होता है, तो देखिए खरीफ का मौसम मतलब ये बरसात के मौसम में होता है खरीफ। आपको पता है दो फसल होता है, एक तो रबी होता है, ऐसे तो तीन होता है लेकिन मेनली दो होता है, एक रबी होता है और एक क्या होता है खरीफ, जो खरीफ के लिए ये दिया गया है खरीफ। ये क्या एक्चुअली यहाँ पे अगर जून जुलाई रहता तो वो भी चलता, ठीक है। तो जून जुलाई से लेकर अक्टूबर नवंबर तक होता है, तो आप यहाँ पे डायरेक्ट जुलाई से अक्टूबर दिया गया तो यही को आपको सही मान ला। ये रबी फसल जो होता है एक्चुअली ये अक्टूबर नवंबर में बोया जाता है, और ये काटा कब जाता है, तो ये मार्च मार्च अप्रैल में, अप्रैल में ये काट लिया जाता है। तो रबी फसल के अंदर क्या क्या आ जाता है, तो गेहूं के साथ जो चीज़ भी बोया जाता है उस मौसम में वो सब होता है, जैसे कि आपका गेहूं हो गया, आलू हो गया, सरसों हो गया, जो भी उस समय में बोया जाता है वो सब कुछ हो गया। और लेकिन रबी फसल में क्या मतलब रबी में तो बता दिए, अब खरीफ में देखिए, खरीफ फसल में तो मतलब जैसे कि धान के साथ जो बोया जाता है, यहाँ एक क्वेश्चन हमेशा आता है कंफ्यूज करने के लिए, जो मूंग और तिल होता है ये खरीफ में आता है, लेकिन रबी में जैसे कि चना मसूर ये सब रबी में आता है, और मूंग और तिल खरीफ में आता है। ये आपको स्टार मार्क लगा के याद रखना है क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा जाता है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जैव मंडल में रासायनिक पोषकों का चक्रण, रासायनिक पोषकों का चक्रण कैसे होता है? तो ये जल के द्वारा भी होता है, वायु के द्वारा भी होता है, भूमि के द्वारा भी होता है। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा डी, इसमें से सभी सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट कर रहा है कि प्रोटीन संश्लेषण कहाँ होता है? तो प्रोटीन का संश्लेषण राइबोसोम में होता है। माइटोकॉन्ड्रिया को क्या कहते हैं? सेल का जो सेल होता है कोशिका, उसके पावर हाउस बोलते हैं माइटोकॉन्ड्रिया के। कोशिका भित्ति कहाँ होता है? तो ये सेल मतलब जैसे कि कोशिका भित्ति जिसको इंग्लिश में सेल वाल कहते हैं, ये पादप कोशिका में होता है। जैसे कि जो भी आप प्लांट देखते हैं उसमें होता है। कई बार क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि किसमें सेल वाल नहीं होता है, तो जो एनिमल कोशिका मतलब जो अपना जो कोशिका है एनिमल का कोशिका, इसमें नहीं होता है, ये प्लांट कोशिका में होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट देखिए क्या कर रहा है कि खाद्य श्रृंखला में उत्पादक प्रकाश ऊर्जा को बदलता है। तो देखिए ये रासायनिक ऊर्जा में बदलता है। जो उत्पादक होता है, जो छोटे छोटे पौधा होता है, ये क्या करता है कि सौर ऊर्जा को लेता है और रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तन कर देता है, अपने भोजन बना लेता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है कि टू फोर डी क्या है? तो टू फोर डी एक खरपतवार नाशी है। जैसे कि ये काम करता है, अगर आपके पास गेहूं बुआता होगा तो आप देखते हो जैसे कि वहाँ पे बथुआ और भी बहुत सारे खरपतवार हो जाते हैं, जो बड़ा बड़ा पत्ता वाला, उस पर इसका छिड़काव किया जाता है और उसको नष्ट किया जाता है खरपतवार को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि पुनर् पुनर्भवन जो मतलब क्या है कि विशेषता किसके क्षमता में पाई जाती है? तो देखिए ये मतलब एक्चुअली ये पूछ रहा है आपसे ये क्वेश्चन में कि किसके अंदर ऐसा शक्ति पाया जाता है कि वो दोबारा मतलब अपने आप को रिकवर कर लेता है, रीगेन हो जाता है। तो ये पोरीफेरा, पोरीफेरा एक ऐसा चीज़ है कि अगर ये टूट भी जाता है, जैसे कि मान लीजिए ये एक पोरीफेरा का पौधा है, ठीक है, तो इसमें से अगर कोई चीज़ टूट करके नीचे गिर गया ना, तो ये यहाँ से फिर से अपने आप को मतलब जन्म दे देगा, यहाँ से फिर से ये बढ़ना शुरू हो जाएगा। तो ये यही पूछ रहा है कि मतलब पुनरुद्ध भवन की विशेष क्षमता किसमें पाई जाती है? तो इसी में पाया जाता है पोरीफेरा में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पे क्या कह रहा है, देखिए इस क्वेश्चन में समझने वाला है थोड़ा कि आहार श्रृंखला में मौजूद मेढक, मेढक, टिड्डा, घास, मेढक, टिड्डा, घास और सांप आदि हैं। तो घास प्रथम पोषी स्तर है, तो तृतीय कौन होगा? देखिए तृतीय यहाँ पे, अगर यहाँ पे आप घास ले लेते हैं, ठीक है, मैं यहाँ पे ले लेता हूँ क्या घास, और उसके बाद देखिए घास को कौन खाता है? तो टिड्डा। टिड्डा किसको? घास को खाता है। और टिड्डा को कौन खाता है? तो टिड्डा को मेढक भी खाता है और टिड्डा को सांप भी खाता है। तो तृतीय स्तर पोषण में यहाँ दोनों आ जाएगा। लेकिन अगर कोई एक गिवन रहता तो वो एक सही होता। अगर यहाँ पे देखिए, अगर आपको चौथा, आप ये सोच रहे होगे कि सर मेढक को सांप भी खा जाता है ना, तो यहाँ पे देखिए यहाँ से सिर्फ आपको तृतीय पूछा है, तो सांप जो है तृतीय में भी आता है और इससे आगे वाले में भी आता है, तो यहाँ तृतीय पूछा है तो तृतीय में ये दोनों आता है, तो ऑप्शन आपका डी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
अगला क्वेश्चन आपका ये है कि दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी में पट्टी भोपाल गैस दुर्घटना में कौन सी जहरीली गैस का रिसाव हुआ था? तो ये हुआ था मिथाइल आइसोसाइनाइड का होता है, मिथाइल आइसोसाइनाइड का। ये कब हुआ था? तो दो से तीन दिसंबर दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को हुआ था। ये भी आपको याद रखना है डेट, दो, दो से तीन दिसंबर के रात में हुआ था। जैसे कि मान लीजिए आज दो दिसंबर है तो आज दो खत्म हो रहा है, तीन कल आएगा तो आज के रात में हुआ था, ऐसा हुआ था, ठीक है। चलिए भोपाल में हुआ था, ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि एक कारखाना, एक खाद्य श्रृंखला, एक खाद्य श्रृंखला के कुछ ही चरण होते हैं, क्योंकि हर चरण में क्या होता है तो ऊर्जा का क्या होता है इसमें घटता है हर चरण में। जैसे कि मान लीजिए कि अगर बकरी के पास सौ परसेंट ऊर्जा है तो अगर इसको बकरी को जो खस्सी का बोलते हैं ना कि मीट खाते हैं, तो अगर इसको जो खाएगा उसको सिर्फ और सिर्फ कितना, तो दस परसेंट ऊर्जा उसके शरीर में जाएगा, दस परसेंट मतलब नब्बे परसेंट ऊर्जा क्षय हो गया। तो ये धीरे धीरे घटता है। अब इससे आगे भी जाएगा तो वहाँ भी दस परसेंट प्रोड्यूस होगा, तो मतलब इस ढंग से हमेशा घटते जाता है इसमें ऊर्जा, ठीक है। ये ऊर्जा श्रृंखला ऐसे बनता है, ठीक है। जो नीचे होता है यहाँ पे सबसे ज़्यादा होता है सौ परसेंट, तो इसमें जाता है दस परसेंट, फिर इसका दस परसेंट। जैसे कि मान लीजिए कि यहाँ हंड्रेड है तो यहाँ पे दस जाएगा, यहाँ पे फिर वन जाएगा, इस ढंग से ये घटते जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि कैकेटस में पाए जाने वाले अनुकूल हैं, तो ये क्या है, तो ऑप्शन सी हो जाएगा, पर्णाभवर एवं पर्णशूल। तो ये आप याद रख लीजिएगा, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है नहीं, ऐसे क्वेश्चन सब रिपीट होने का चांस नहीं रहता है। जो रिपीट होने का चांस है वो मैं सब डिस्कस करके जाऊंगा। आप यानी कि आपतन का कोण किनके बीच होता है, तो पहले तो आप कंसेप्ट समझिए, उसके बाद मैं बताऊंगा। देखिए सबसे पहली बात है कि ये आप मान लीजिए कि एक मतलब क्या है, सतह है। अब जो इधर से आता है किरण, आपको इसको क्या बोलते हैं, आपतन, आप, आपतित किरण बोलते हैं, आपतित किरण, किरण बोलते हैं। और जब ये मुड़ जाता है तो इसको क्या बोलते हैं, परावर्तित किरण। क्या बोलते हैं, मैं आप यहाँ पे लिख लीजिएगा परावर्तित किरण, मैं शॉर्ट फॉर्म लिख दिया हूँ, ठीक है। और इसको क्या बोलते हैं, इसको अभिलंब बोलते हैं। क्या बोलते हैं, अभिलंब, अभिलंब बोलते हैं। तो ये जो आपतित किरण आया और अभिलंब के बीच में जो एंगल बना, इसको क्या बोलते हैं हम, आपतित आपतन कोण बोलते हैं, इसको आई। और यहाँ पे जो आर बोलते हैं, आर बनता है, इसको बोलते हैं परावर्तित कोण बोलते हैं। तो आपसे सिर्फ आपतित कोण पूछा है तो किसके बीच में बनेगा, आपतित किरण और अभिलंब के बीच में। तो आप ऑप्शन देखिए, ऑप्शन नंबर सी में क्या है कि सतह पर, मतलब ये सतह हो गया, इस सतह पर अभिलंब तथा आपतित किरण के बीच बनता है। देख लीजिएगा इसको मास्टर लोग क्या बता रहे हैं यूट्यूब पे, आप सेवेंटी वन नंबर क्वेश्चन खोलिएगा जीके के और प्रीवियस ईयर में देख लीजिएगा वो क्या बताते हैं इस क्वेश्चन का सोल्यूशन, आपको पता चल जाएगा कि मेरे सॉल्यूशन में और, और के सॉल्यूशन में क्या डिफरेंट है।
देखिए यहाँ पे प्रत्यावर्ती धारा क्या है, मतलब एसी, एसी के बारे में आपको पूछा है। जब सबसे पहले बात एसी कैसा होता है, तो एसी इस ढंग से होता है, ये ऊपर भी जाता है और नीचे भी जाता है, ऊपर भी जाता है और नीचे भी जाता है, ऐसा इसका ग्राफ होता है। तो आपको क्या दिख रहा है, अगर ऊपर में आप पॉजिटिव मान रहे हैं और नीचे में क्या मान रहे हैं, नेगेटिव मान रहे हैं, तो आपको क्या दिखाई दे रहा है कि नेगेटिव पॉजिटिव दोनों हो रहा है, मतलब दिशा भी चेंज कर रहा है और धारा का मान भी चेंज कर रहा है, तो आपको ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि विभिन्न रंगों का समूह क्या होता है, तो ये इसको क्या बोलते हैं कि वर्ण पट्टी बोलते हैं। जैसे कि आप देखे हुए हैं कि एक प्रिज्म होता है, ठीक है, इधर से एक मतलब प्रकाश आता है, उसके बाद ये सात रंग में यहाँ पे विभाजित हो जाता है, फिर ये एक श्वेत पट्टी पे पड़ता है, तो यहाँ सातों कलर हमें देखने का मिलता है। जैसे कि बोलते हैं ना रॉय जी बी, तो यहाँ पे सातों कलर जो हमें देखने के लिए मिलता है, तो यही क्या इस किस पे दिखता है, तो वर्ण पट्टी पे दिखता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए इस क्वेश्चन का कहानी बड़ा अजीब गरीब है, क्योंकि लोग इसको डिफाइन कर ही नहीं पाते हैं। ऑप्शन जो किताब में दिया है तुरंत मार देते हैं वही। देखिए यहाँ सबसे पहली बात क्या है, ये विस्थापन दिया गया है, ये समय, इसको जब तक आप समझिएगा नहीं कोई फायदा नहीं। देखिए ये ग्राफ जो यूनिफॉर्म है, यूनिफॉर्म, इसको क्या बोलते हैं, यूनिफॉर्म ग्राफ है। मतलब क्या कि ये टाइम के साथ जो मतलब दूरी के साथ टाइम भी बढ़ रहा है। आप सपोज कीजिए कि यहाँ पे इसमें त्वरण पूछा है ना क्वेश्चन में, मैं समझा देता हूँ, बिना समझे अगर आप बना लिए तो कोई फायदा नहीं आपको। देखिए जैसे कि यहाँ पे मान लीजिए विस्थापन कितना, मान लीजिए कि चार मीटर का विस्थापन हुआ है और टाइम कितना दो सेकेंड लगा है। एक और आप पॉइंट ले लीजिए, मान लीजिए कि यहाँ पे विस्थापन ले लीजिए कितना आठ मीटर का हुआ है, ठीक है, और टाइम अब यहाँ पे वेलोसिटी आ जाएगा, तो टाइम कितना, अब टाइम यहाँ पे ले लीजिए, जब इसमें दो गुना का वृद्धि हुआ है और यूनिफॉर्म ग्राफ है तो इसमें भी दो गुना का वृद्धि होगा, तो यहाँ कितना हो जाएगा, दो दूना चार हो जाएगा। तो आप वेलोसिटी क्या जानते हैं, आप बोलते हैं ना कि वेलोसिटी इजकल टू कितना, मतलब विस्थापन बटा टाइम। तो आप पहला के लिए मान लीजिए कि यहाँ वेलोसिटी we one हो गया और यहाँ we to मान लीजिए, तो पहला के लिए वेलोसिटी क्या हो जाएगा, we one की अगर बात, बात कीजिएगा तो चार बटा में कितना दो, तो कितना गया, टाइम दो है, तो वेलोसिटी कितना आ गया दो मीटर पर सेकेंड। We to की अगर आप बात कीजिएगा तो कितना आ जाएगा, यहाँ पे अब we to है तो यहाँ पे विस्थापन कितना हो गया आठ, और बटा में कितना, टाइम क्या कीजिएगा, तो टाइम आप कीजिएगा चार, क्योंकि यहाँ चार हो गया टाइम, तो फिर से वेलोसिटी कितना आ गया, we to भी कितना आ गया दो। तो आप एसेलरेशन क्या जानते हैं, त्वरण, कि जो वेलोसिटी में चेंज होता है बटा में टाइम। तो देखिए वेलोसिटी में चेंज कितना हो गया, अगर हम आपसे यहाँ पे वेलोसिटी में चेंज डेल we से लिखते और टाइम को कितना टी से लिखते हैं, ठीक है, तो ये वेलोसिटी में चेंज कितना हुआ, तो भैया ये वेलोसिटी में चेंज हुआ दोनों का दो दो आ गया, मतलब वेलोसिटी में चेंज जीरो हो गया। अब नीचे में टाइम कुछ भी हो तो कोई फर्क नहीं पड़ता, एसेलरेशन कितना आएगा, तो इसका एसेलरेशन आएगा शून्य जीरो जीरो, जबकि कोई पॉजिटिव कोई परिवर्तन लगा के जा रहे हैं किताब के हिसाब से, चीज़ों को समझा कोई नहीं रहे। तो देखिए आपको यहाँ पे अब समझना है, ठीक है, तो आपको यहाँ पे क्या ऑप्शन लगाना है, जीरो, क्योंकि ये ग्राफ यूनिफॉर्म है, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पे हम बता देते हैं आपको ऑप्शन में, देखिए ऑप्शन में इसका कौन सा ऑप्शन हो जाएगा सही, तो ऑप्शन सी हो जाएगा सही। आप कंसेप्ट समझ गए होइएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये क्या कह रहा है क्वेश्चन, ये क्वेश्चन कह रहा है कि अश्व यदि एकाएक चलना प्रारंभ कर दे तो, यानी कि मतलब एकाएक अगर चलना प्रारंभ कर देता है तो अश्वरोही के पीछे की तरफ गिरने का आशंका के कारण क्या है। तो देखिए जब उस पे मतलब घोड़े के ऊपर अगर कोई बैठा था तब वो अगर घोड़ा रुका हुआ था तो वो कैसा था, विरामावस्था में था। तो ये कैसा मतलब विश्राम के जड़त्व के कारण वो क्या हुआ, जब घोड़ा आगे दौड़ना शुरू किया तो पीछे गिर गया क्योंकि वो विराम अवस्था में था। यही क्वेश्चन एक और पूछा जाता है क्या कि उसमें क्या होता है कि अगर जैसे कि आप बस में बैठे होते हैं, अगर बस चल रहा है एकाएक ब्रेक लगता है तो आप क्या होते हैं, आगे की तरफ झुक जाते हैं। तो क्यों झुक, झुक जाते हैं, क्योंकि वो गति के जड़त्व के कारण झुक जाते हैं। क्योंकि जिस टाइम में अगर बस चल रहा है उस टाइम में आपका भी जो बॉडी है वो कैसा रहता है, मोशन में रहता है, लेकिन जब ब्रेक लगता है तो आपका बॉडी आगे की तरफ झुक जाता है गति के जड़त्व के कारण। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कह रहा है, देखिए एक मिनट मैं थोड़ा सा इसको मिनिमाइज कर लेता हूँ। देखिए कह रहा है कि किसी प्रतिरोध से प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा के कारण उत्पन्न ऊष्मा। तो देखिए सबसे पहले बात, आपको ऊष्मा अगर निकालने के लिए कभी भी बोल दे तो आपको फार्मूला याद रखना है, आई स्क्वायर आर टी, ये होता है क्या फार्मूला होता है हीट निकालने का ऊष्मा। तो आप देख लीजिए इसको सेटिस्फाइड कौन रहा है, तो पहला जो है ये क्या बोल रहा है ऑप्शन ये सही होगा कि विद्युत धारा के वर्ग के समानुपाती होता है। तो एच क्या है, इसके स्क्वायर के समानुपाती है, तो यही तो यहाँ बोल रहे हैं कि वर्ग के समानुपाती है, ठीक है। तो चलिए ऑप्शन दूसरा देखते हैं आंसर। दूसरा क्या है कि प्रकाश, देखिए अब यहाँ 77 से लेकर के और 90 तक जो फिजिक्स का न्यूमेरिकल था प्लस में जो भी मैथ पूछा गया था, इस सब क्वेश्चन का हम वीडियो बना करके चैनल पर डाल दिए हैं बहुत अच्छे से, आप जाके देखिए, आपको बेनिफिट पक्का होगा। एक बार अगर आप देख लिए तो आपको समझ में आ जाए कि मैं किस तरह का सॉल्यूशन दिया हूँ मैथ प्लस में साइंस न्यूमेरिकल का। तो चलिए जो नब्बे से आगे क्वेश्चन बचा है उसका मैं अभी सॉल्यूशन आपको कराता हूँ। जो नब्बे तक तो मैं करा के दूसरे वीडियो में दे दिया हूँ, अगर आप देखना चाहते हैं तो देखिए, मैं तो बोलूँगा देखिए क्योंकि काफ़ी बेनिफिट आपको होने वाला है। चलिए नब्बे के बाद में जो क्वेश्चन बचा उसको देखता हूँ। चलिए देखिए इस क्वेश्चन को, ये कह रहा है कि नाभिकीय रिएक्टर में कौन सी ऊर्जा उत्पन्न होती है। तो नाभिकीय रिएक्टर में जो ऊर्जा उत्पन्न होता है वो होता है नाभिकीय ऊर्जा उत्पन्न होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि बायोगैस के अवयव हैं। बायोगैस के अवयव कौन कौन है, तो मीथेन है और हाइड्रोजन है और कार्बन डाइऑक्साइड है। क्योंकि देखिए ऑप्शन बी तो आप ऐसे ही छाट सकते हैं, यहाँ ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन कहाँ से आएगा उसमें, इसमें भी ऑक्सीजन है, इसको भी छाट देते हैं, और इसमें भी ऑक्सीजन है, इसको भी छाट देते हैं। अगर कुछ भी नहीं आ रहा है तभी भी ये सही हो सकता है, लेकिन आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए न्यूक्लियाई का मान होता है, तो ये क्या होता है, मान होता है न्यूक्लियाई कहाँ होता है, तो जैसे कि अगर कोई भी है तो इसके अंदर इलेक्ट्रॉन कहाँ होता है, बाहर में होता है, लेकिन प्रोटॉन प्लस में न्यूट्रॉन होता है अंदर में, तो क्या हो जाएगा, प्रोटॉन एवं न्यूट्रॉन होता है न्यूक्लियाई के अंदर में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपको यहाँ पे क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित अभिकारक में, तो देखिए यहाँ पे क्लोरीन का क्या हुआ, ऑक्सीकरण हुआ है। देखिए ऑक्सीडेशन रिडक्शन दो चीज़ होता है, तो पहले मैं आपको थोड़ा ऑक्सीडेशन बता देता हूँ। ऑक्सीडेशन क्या होता है, तो ऑक्सीडेशन वो होता है कि जैसे अगर कोई भी है, कोई भी चीज़ है, तो वो क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को त्याग कर देगा और धन का ग्रहण कर लेगा, तो उसका क्या होगा, ऑक्सीडेशन। जैसे कि मान लीजिए कि यहाँ पे सोडियम है, अब ये क्या किया सोडियम कि एक इलेक्ट्रॉन को त्याग कर दिया और धन का आवेश ग्रहण कर लिया, सोडियम के ऊपर पावर एक प्लस कर लिया और एक इलेक्ट्रॉन को क्या किया, मैं यहाँ लिख देता हूँ, एक इलेक्ट्रॉन को, इधर पेन नहीं चलता, एक इलेक्ट्रॉन त्याग कर दिया, तो यहाँ पे सोडियम का क्या हुआ, ऑक्सीडेशन। लेकिन अगर मैं रिडक्शन का बात करूँ तो क्या होता है रिडक्शन प्रोसेस में कि अगर सपोज कीजिए कॉपर के पावर में दो प्लस है, तो ये क्या किया कॉपर ने कि दो गो इलेक्ट्रॉन को अभी क्या किया, मतलब ग्रहण कर लिया, दो गो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण कर लिया, और इस तब ग्रहण करेगा इलेक्ट्रॉन का तो इसका धन आवेश खत्म हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या आ गया, कॉपर सिर्फ आ जाएगा, क्योंकि दो गो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण किया तो इसका पावर जो है प्लस में खत्म हो जाएगा। तो अब यहाँ पे क्या हुआ, इस कॉपर का क्या हुआ, तो रिडक्शन हुआ। क्या हुआ, रिडक्शन, जिसको आप अवकरण बोलते हैं, ठीक है। तो आप समझ गए होइएगा। तो यहाँ पे देखिए ये क्लोरीन है, क्या हुआ, तो हाइड्रोजन के साथ इसको मिल करके और हाइड्रोजन क्लोराइड बना। जब हाइड्रोजन के साथ जब ये क्लोरीन मिलता है तो यहाँ पे क्या होता है, ऑक्सीकरण होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है कि नाइट्रोजन गैस के अणु में निम्नलिखित आबंध होते हैं। तो देख आप देखिए होइएगा कई जगह जब भी नाइट्रोजन लिखा जाता है ऐसे, तो इसके अंदर क्या होता है, त्रिबंध होता है, ऐसे लिखा जाता है नाइट्रोजन का स्ट्रक्चर। इसमें क्या होता है कि तीन पेयर इलेक्ट्रॉन होता है या छः गो इलेक्ट्रॉन साझा करता है, क्योंकि एक गो पेयर में दो गो इलेक्ट्रॉन साझा करता है। तो या तो आप तीन पेयर बोलिए या छः इलेक्ट्रॉन बोलिए, दो नाइट्रोजन के बीच में साझा करता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, जो मैं अभी आपको पीछे बताया हूँ ऑक्सीडेशन का केस, यही यहाँ यहाँ पे आ गया था। देखिए यहाँ पे क्या पूछ रहा है, ऑक्सीकरण पूछ रहा है। तो इसमें ऑक्सीकरण किसका हुआ है, तो देखिए आप एल्युमिनियम को क्या देख रहे हैं, हम क्या बोले थे आपको, ये ऐसे बताए थे ना कि सोडियम है और ये सोडियम क्या हो जाएगा, एन ए प्लस हो जाएगा, एगो इलेक्ट्रॉन दे देगा, तो इसका ऑक्सीडेशन हो गया। तो यहीं पे देखिए यहाँ एल्युमिनियम था, एल्युमिनियम से क्या है, एल्युमिनियम के पावर में तीन प्लस चला गया, तो इसका क्या हुआ यहाँ पे ऑक्सी मतलब ऑक्सीकरण किसका हुआ, तो आप बोलिएगा एल्युमिनियम का हुआ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए क्या है कि ब्यूटेन तथा आइसोब्यूटेन क्या है, तो ये है समावयव, मतलब एक ही चीज़ से दोनों बना हुआ है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट देखिए ये कंसेप्ट वाला क्वेश्चन है, अगर आप छोड़ के चले जाइएगा आपको कुछ नहीं समझ में आएगा। एक विलयन जिसका पीएच वैल्यू कितना है, तीन है, तो उसका विलयन का ओ एच माइनस पूछ रहा है आपसे कितना होगा। आपको पता है सबसे पहली बात क्या होता है कि पी एच, किसी भी चीज़ का पी एच प्लस में पी ओ एच, इसको आप कितना लिखते हैं, तो चौदह लिखते हैं, बात बिल्कुल सही है। अब देखिए होता क्या है कि आपका पीएच वैल्यू, पीएच मैं यहाँ थोड़ा लिख रहा हूँ आप समझने को, देखिए पीएच वैल्यू और क्या एच प्लस की अगर आपको बात करें जब भी एच प्लस कंसंट्रेशन का। और एक और क्या होता है कि जैसे कि P H value, P H value और ओ एच माइनस की अगर बात करें तो देखिए जितना भी पी एच वैल्यू जो होता है ना, मान लीजिए कि पी एच वैल्यू अगर दो है तो ये एच प्लस कंसंट्रेशन की अगर बात करेगा तो यहाँ हो जाएगा ten to the power minus two, क्योंकि इसका सिर्फ जो कंसंट्रेशन होता है ना यही पीएच के बराबर होता है। क्योंकि यहाँ आपको देखिए कभी भी आप ये ना देखे होइएगा कि पीएच वैल्यू जो होता है कभी भी नेगेटिव में नहीं, क्योंकि पीएच वैल्यू कहाँ से कहाँ होता है तो जीरो से लेकर के और चौदह तक होता है। जब आप देखते हैं कि सात से कम होने लगता है तो वो एसिड हो जाता है, और सात से ज़्यादा होने लगता है तो वो बेस हो जाता है, मतलब क्षार हो जाता है, और सात से कम होने लगता है तो अम्लीय हो जाता है। ये भी आपको याद रखना। तो देखिए जब यहाँ पर ये तीन होता तो यहाँ कितना होता है, ten to the power minus three होता है। अब यहाँ पे फिर ओ एच माइनस वाला में भी सेम फंडा चलता है। अगर यहाँ पे पी एच वैल्यू तीन दिया होता तो यहाँ कितना होता, ओ एच के पावर में, तो यहाँ पे ten to the power minus three होता है। तो ये फंडा चलता है। अब आपको मैं थोड़ा सा एक कंसेप्ट और अभी समझा के उसके बाद मैं आंसर बताऊंगा आपको, नहीं तो ऐसे बता दूंगा तो आप समझ नहीं पाइएगा। अच्छा देखिए होता क्या है एक्चुअली कि जैसे कि यहाँ पे होता है कि आपको H plus का कंसेंट्रेशन को ब्रैकेट कीजिए और उसके बाद ओ एच कंसंट्रेशन को भी क्या कीजिए, ब्रैकेट कीजिए। इसका वैल्यू कितना होता है, ten to the power minus fourteen के बराबर होता है। तो अब आपको यहाँ पे अगर पी एच वैल्यू कितना तीन दिया हुआ है तो H plus concentration कितना होगा, माइनस तीन हो गया, ten to the power minus तीन हो गया। तो अब आप यहाँ पे क्या कीजिए, पुट कर दीजिए, क्या ten to the power minus three put कीजिएगा। और जब इसमें डिवाइड कीजिएगा आप तो आपको आंसर क्या आ जाएगा, आप यही ना खोज रहे हैं एच ओ ओ एच के माइनस में, तो टेन टू दी पावर क्या हो जाएगा, माइनस अलेवन बटा में कितना, ten to the power minus three, क्योंकि यहाँ आप ten to the power minus three होगा तो इसको आप कट कर दीजिए तो क्या आ जाएगा, ten to the power minus eleven आ जाएगा। तो आपको ऐसे समझ के सब कुछ को बनाना है तब जा करके आप अच्छा कीजिएगा। आपको मैं शॉर्टकट भी बता देता हूँ कि डायरेक्ट आप आंसर कैसे निकाल सकते हैं। देखिए जैसे कि आपको पता है ये वैल्यू चौदह होता है, ठीक है, तो आपको ये वैल्यू कितना दिया है तीन, तो इसका मतलब ये वैल्यू कितना होगा, ग्यारह होगा, तभी तो चौदह बना होगा। ये अगर आपको तीन दिया है तो ये वैल्यू ग्यारह होगा, और ये वैल्यू अगर ग्यारह होगा तो ये किसको शो करता है, तो ओ एच माइनस को शो करता है। तो ओ एच माइनस के डायरेक्ट दस के पावर में कितना लगा दीजिए, माइनस ग्यारह लगा दीजिए, क्योंकि जितना पी ओ एच का वैल्यू होगा उसके कंसंट्रेशन में अगर हम बात करेंगे तो दस के पावर में उतना माइनस हो जाएगा। तो यही चीज़ यहाँ पे फंडा लगेगा, तो आप डायरेक्ट शॉर्टकट से भी कर सकते हैं और एक बार मैं समझा भी दिया आपको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट आपका निन्यानवे नंबर क्वेश्चन, ये क्या कह रहा है, देखिए ये कह रहा है कि एक इलेक्ट्रॉन का भार एवं आवेश क्या होता है। तो एक इलेक्ट्रॉन का भार जो होता है, पहली बात कि इलेक्ट्रॉन है तो नेगेटिव होगा चीज़ें, आपके दिमाग में ये चलना चाहिए। तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा कि एक बटा एक सौ अड़तीसवां प्रोटॉन के भार के तथा नेगेटिव आवेश के बराबर होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सौवा क्वेश्चन है।
देखिए ये आज का लास्ट क्वेश्चन है। ग्रेफाइट का पेंसिल में प्रयोग किया जाता है, किस लिए किया जाता है? क्योंकि ये कागज़ पे लिखने के लिए, चिन्हित करने के लिए उपयोगी होता है। देखिए बी ऑप्शन क्यों नहीं होगा कि यह कार्बन का अपरूप होता है। कार्बन का अपरूप तो बहुत सारा होता है, कोयला भी होता है, डायमंड भी होता है, तो यही यहाँ पे क्यों ले, इसीलिए ये नहीं होगा। ये सस्ता होता है, ये तो कोई रीजन ही नहीं, ठीक है। यह मुलायम और भंगुर होता है, मुलायम भंगुर तो बहुत कुछ होता है, तो हम ग्रेफाइट को ही क्यों लेंगे, तो ये ऐसा नहीं है, ये ऑप्शन ये हो जाएगा। तो दोस्तों आपको कैसा लगा ये वीडियो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं अपने तरफ से बेस्ट दे रहा हूँ। आपको अच्छा लगा तो लाइक कर दीजिएगा और दोस्तों को साथ शेयर करना ना भूलिएगा, ठीक है। तो okay, thanks for watching, okay bye, जय हिंद।